आपने IT sector के हब के बारे में जरूर सुना होगा, सिलिकॉन वैली, जो कि यूएस में सिचुएटेड है। बट आज हम बात करने वाले हैं Pharmaceutical इंडस्ट्री के हब के बारे में, Genome Valley, जो Hyderabad में सिचुएटेड है। Indian pharmaceutical industry in all aspect, चाहे वो Research हो, क्लिनिकल Research हो, या फिर वो manufacturing हो, फॉर्मुलेशंस का, वैक्सीन्स के manufacturing हो, इन सारे एस्पेक्ट में, इन सारे सेगमेंट में India manufacturing में सबसे सुटेबल प्लेस माना जाता है। बिकॉज क्योंकि यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर भी लो कॉस्ट में मिल जाता है, यहाँ पर प्रोफेशनल्स भी अच्छे कॉम्पिटिटिव लो कॉस्ट में मिल जाते हैं, और यहाँ पर जो पूरा एक एनवायरनमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है Pharmaceutical इंडस्ट्री के ग्रो करने के लिए। और Hyderabad में एक ये पूरा हब के तरीके से तैयार किया गया है। Genome Valley में चाहे वो आर एन डी सेक्टर हो, चाहे वो क्लिनिकल Research हो, चाहे वो एपीआई हो, चाहे फॉर्मुलेशन हो या फिर वैक्सीन हो, इन सब के manufacturing के प्लांट्स वहाँ पर हैं, कॉर्पोरेट प्लांट वहाँ पे हैं, हेड ऑफिसेज वहाँ पे हैं, पूरा नॉलेज पार्क वहाँ बनाया गया है, जैसे यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया का जो Training इंस्टीट्यूट है वहाँ पे। तो इस तरीके से एक ऐसा प्लेस डेवलप किया गया है जहाँ पर कोऑर्डिनेशन अच्छा हो, एक दूसरे के साथ कोलेबरेट करके सही तरीके से वो ग्रो कर सके। मोर देन 200 कंपनीज वहाँ पे हैं। ग्लोबल लेवल पे अगर हम देखें तो 18 कंट्रीज से कंपनियां वहाँ पर आके अपने सिचुएटेड हैं, जिसमें मोर देन 15,000 प्रोफेशनल्स वहाँ पर वर्क करते हैं। India की टॉप 3 कंपनीज भी Hyderabad में सिचुएटेड हैं, Bharat Biotech, Biological E and Indian Immunologicals. तो एक तरीके से Hyderabad Pharmaceutical इंडस्ट्री के लिए एक हब बन गया है और फ्यूचर में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स और होंगे, यहाँ पर डेवलपमेंट और होने वाला है, बहुत ही डाइवर्स तरीके से, अलग-अलग तरीके से। जहाँ पर एपीआई सेगमेंट जिसमें, अ, कोविड के बाद से गवर्नमेंट काफ़ी बैक कर रही है, फॉर्मुलेशन में हम ऑलरेडी अच्छा कर रहे हैं, वैक्सीन्स में हम ऑलरेडी अच्छा कर रहे हैं। कोविड के टाइम पे जिस तरीके से India ने वैक्सीन्स को डेवलप किया, तो उस, उसके बाद एक और कॉन्फिडेंस आ गया कि हम Research में काफ़ी बेहतरीन कर सकते हैं। तो उसके बाद से Research में भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स बढ़ रहे हैं। कंपनियां अब सोच रही हैं कि हम Research में भी अपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करें, जिससे कि वर्ल्ड लेवल पे हमारी वैल्यू जो कि प्रोडक्शन लेवल पे अच्छा है बट कॉस्ट लेवल पे कम है, तो वो भी इंक्रीज हो सके। तो this is Genome Valley, the hub of pharmaceutical industry, located in Hyderabad. Thank you.